एपिसोड की शुरुवात में हम देखते हैं कि हान जिंग ने होटल के ओनर को पकड़ा होता है और होटल के ओनर के बाड़ी गार्ड ने सूचियो को होटल का ओनर हान जिंग से कहता है कि अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हारी लेडी को भी छोड़ दूँग वो से कहता है कि क्यों ना हम बैट कर बात करें इस पर हान जिंग उसे छोड़ देता है इसके बास अभी एक टेवल पर आ जाते हैं यहां सूचियो होटल के ओनर को बताती है कि वो एक इंस्पेक्टर है और वहाँ वो एक मडर केस के इंविस्टिकेशन के सिलसिले में आई ह वो ऑनर से रिंग के बारे में पूछती है तो वो बताता है कि यह रिंग बस कुछ ही लोगों के पास थी वो चार लोग थे जो कि की कंट्री और उसके लोगों को सपोर्ट किया करते थे वो बताता है कि वो खुद भी एक की मैन है और उसकी एज अटी नाइन इयर्स है ये सुनकर सूझियो हान जेंख के और देखने लगती है कि हान जेंख कितनी होगी इस पर हान जेंख कहता है कि मुझे ऐसे मत देखो होटल का ओनर पूछता है कि क्या तुम दोनों मैरिड हो हान जेंग कहता है कि बिलकुल नहीं ये बस मेरे साथ मिलकर काम करती है हम दोनों बस पार्टनर्स हैं लेकिन सूजियों कहती है कि नहीं मैं इसकी वाइफ हूँ ये बस मुझसे गुस्सा है इसलिए ऐसा बोल रहे हैं इसके बाद दोनों होटल से बाहर आते हैं और सारी बातों को ध्यान से एनलाइज करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जो मडर है वो एक की मैं नहीं है बल्कि वो बस आम लोगों और की मैंस के बीच नफरत पैदा कर रहा है वो बस आम लोगों को ये यकीन दिला रहा है कि की मैंस बहुत खतरनाक होते हैं और लोगों को मारते हैं इधर गाड़ फादर सूजिओ की मदर को कुछ इंजक्स देते हैं इसे देखकर वो बहुत खुस हो जाती हैं और उन्हें थैंक्स बोलती हैं बदले में उन्हें कुछ health improve करने वाली medicines भी देती हैं इधर सूजियो वापस police station आकर dead bodies की जांच करने लगती है यहां वो देखती है कि चारो bodies की finger में ring कर निसान है पर जो body last में पानी के अंदर से मिली थी उसमें ऐसा कोई निसान नहीं है यह देखकर वो हैरान होती है तभी वहाँ हान जेंग आ जाता है और वो सूजियो से कहता है कि तुम मुझे बिना बताए यहां अकल investigation कर रही हो तुमने तो कहा था कि हम partners हैं और साथ में मिलकर यह case investigate करेंगे सूजियो कहती है कि मैं नहीं चाहती थी कि तुम police station आओ कोई तुम्हें देखे और कोई problem create हो जाए हान जेंग कहता है कि अगर ऐसी बात थी तो तुमने मुझे अपना partner क्यों बनाया इतना कहकर वो उसे उठा करी कि टांग देता है यहां सूजियो पर फिर से उसकी बीमारी का दौरा पड़ता है और उसे चक्कर आने लगते हैं वो हान जेंग से उसे नीचे उतारने के लिए कहती है पर हान जेंग उसे पूछता है कि आखिर तुम्हारे मुझे partner बनाने के पीछे क्या चाल है इस पर हार ठक कर सूजियो से अपनी बीमारी के बारे में बताती है और कहती है कि जब भी मैं तुम्हें टच करती हूँ मैं ठीक हो जाती हूँ प्लीज मेरे करीब आओ मैं तुम्हें टच करना चाहती हूँ मुझे बहुत शक्कर आ रहे हैं हां जिंग उसकी बात पर बिलीव नहीं करता और कहता है कि तुम मुझे हैरेस करने के लिए कहानिया बनाना बंद करो सूजियों के हारत बिगरती जा रही थी इसलिए वो हान जिंग को अपने पास खीच कर किस करती है जिस पर हान जिंग सॉक्ट रह जाता है तब ही वहाँ आफिसर जिन आते हैं तो हान जिंग जल्दी जल्दी एक चादर ओर कर डेड़ बॉड़ी के बिंच पर सो जाता है आफ सूजियों ऑफिसर जिन को बताती है कि यहां जितने भी मडर्स हो रहे हैं उन्हें करने वाला आदमी कीमैन नहीं है बलकि कोई और है यहां ऑफिसर जिन कहते हैं कि फिलहाल तो इसका कोई सुबूत नहीं है अगर हम सोके सामने यह प्रूब कर दें कि यह सारे मडर्स एक कीमै नहीं किये हैं तो तुम्हारी जॉब बच जाएगी और मुझे प्रमोसन मिल जाएगा फिर हम दोरों मिलकर किसी कीमैन को इसमें फ्रेम कर देंगे और यह केस बंद हो जाएगा पर सूजियों कहती है कि मैं इसा नहीं कर सकती मैं पुलिस ऑफिसर हूँ मेरा काम सच का पता लगाना है ना कि अपने फाइदे के लिए किसी को फसाना उसकी ये बात हान जिंग में सुन लेता है और वो सूजियों की बातों से काफी ज़्यादा इंप्रेस होता है और कहता है कि तुम वाकई एक अच्छी पुलिस ऑफिसर हो तुम मेरे साथ मिलकर काम कर सकती हो और मेर मेरी बात माननी होगी इस पर सूजियों की सारी सरते मान लेती है इसके बाद वो हां जिन से कहती है कि यह तो हमने पता लगा लिया कि जो मर्डर है वो की मैं नहीं है पर जिस आत्मी ने मुझे धक्का दिया था वो तो एक की मैं ही था मैं सोच रही हूं कि इन दोलों में क् काफी लंबी होती है इसलिए मुझे चेक करने पर पता चला कि 40-50 साल पहले इसे कोई चोट लगी थी जिससे इसके पैरों और हातों की कई हडिया फैक्चर हो गई थी और वो अभी तक इसका ट्रीटमेंट करवा रहा था अब मडर का पता लगाने के लिए सबसे पहले इस इतना कहकर वो वापस उस ब्रिज पर जाता है जहां मडर ने सूजियों को धक्का दिया था यहां पहुचकर वो अपने फ्रेंड मूयान को याद करता है इधर सूजियों की मदर परेशान होती है क्योंकि काफी रात हो जाने पर भी सूजियों अभी तक घर नहीं आई थी इस पर सूजियों की फ्रेंड उन्हें बताती है कि सूजियों को आजकल कोई मिल गया है शायद वो उसे की वज़े से अभी तक घर नहीं आई है सूजियों की मदर उसकी बातों को सेरियसली नहीं लेती और अंदर चली जाती हैं तभी वहां गौड़ फादर भी आ जाते है वो भी उसे सूजियों के बारे में पूछते हैं तो उन्हें भी यहीं बताती है कि शायद सूजियों किसी की मैं के साथ डेट पर गई है गौड़ फादर भी उसकी बात पर बिलीव नहीं करते तो कहती है कि क्या आपने ये नोटिस नहीं किया कि आजकल वो बेहोस नहीं हो से लेटर सारी बाते बता देती है और कहती है कि हम दोनों बस साथ मिलकर काम कर रहे हैं इतना कहकर वो अंदर चली जाती है और उसके जाने के बाद गौड़ फादर कहते हैं कि मैं इस रूट की मैं को अपने डॉर्टर के साथ कुछ भी बुरा नहीं करने दूंगा इधर हा हां जिंग कहता है कि बिलकुल भी नहीं वो तो मैंने उसे साथ इसलिए लिया है ताकि हमें पुलिस स्टेशन की खबरें मिलती रहें और हमारा काम आसान हो जाए दोनों मरे हुए बंदे का पता लगाने की मार्केट जाते हैं यहां कुछ की मैंस को सामान लेने के बहाने ट दोनों के बारे में कुछ पता करते हैं इतना कहकर वो दोनों पुरानी जड़ी बूटियों की सौफ में इंटर करते हैं यहीं यह पार्ट होता है तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहे ये मेरे साथ और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की इंस्टेंट डोडिफिकेशन्स मिलती रहे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर और गुडबाई